नमस्कार। सबसे पहले तो रिपब्लिक डे की आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। और आज मार्केट्स के अंदर ये जो फॉल देखने को मिल रहा है, इससे घबराना नहीं है, ये वॉलेटिलिटी है और अभी तक Nifty रेंज बाउंड मूव और एक channel में ट्रेड कर रहा है। ये जो रेंज बाउंड मूव में नीचे का जो सपोर्ट है सत्रह सात सौ पचास, seventeen seven fifty, seventeen seven hundred के आसपास का सपोर्ट रेंज है। When it comes to the resistance level eighteen thousand two fifty, eighteen thousand three hundred ये रेजिस्टेंस लेवल है। तो जब भी ये ब्रेकआउट ऊपर की तरफ या नीचे की तरफ आएगा, उसके बाद 500 से 700 पॉइंट का मूव Nifty में हमें देखने को मिलेगा। I feel Nifty should hold the support of around 17,700, 750 levels. ये सपोर्ट लेवल्स ब्रेक नहीं होनी चाहिए, ये सपोर्ट लेवल्स Nifty होल्ड करना चाहिए और यहां से जल्दी ही एक रिबाउंड, एक बाउंस ऊपर की तरफ देखने को मिलना चाहिए, जिसमें दोबारा से अठारह हजार, अठारह हजार दो सौ पचास के लेवल Nifty में देखने को मिलेंगे। और ये ऊपर का रेंज जैसे ही ब्रेक होगा तो 18,700 और 19,000 के लेवल फिर Nifty में हमें ऊपर की तरफ देखने को मिलेंगे। नीचे में अगर by chance support level break हुआ तो 500 पॉइंट के फॉल के लिए आप तैयार रहिए, प्रिपेयर्ड रहिए। 17,000 से 17,200 तक के लेवल ऐसा होने पे नीचे में देखने को मिलेंगे। तो सपोर्ट लेवल टूटने के बाद ये नीचे का दरवाजा खुलेगा और नीचे के लेवल Nifty में देखने को मिलेंगे। जब तक ये नहीं होता है घबराना नहीं है, जैसे ही बाउंस बैक आएगा रिकवरी आ जाएगी। ये तो था Nifty का बात। Now when it comes to the Bank Nifty, Bank Nifty is, uh, Bank Nifty is also given a sharp correction today. और अभी मैं देख रहा हूं 1100 पॉइंट के आसपास Bank Nifty अभी नीचे है और इक्यावन, अ, इकतालीस छह सौ के आसपास Bank Nifty अभी ट्रेड कर रहा है, फोर्टी वन सिक्स हंड्रेड के आसपास अभी ट्रेड कर रहा है। सपोर्ट लेवल्स Bank Nifty में टूटे हैं। आज का क्लोजिंग अगर इकतालीस पाँच सौ, इकतालीस छह सौ के नीचे आ गया तो फिर 1000 पॉइंट का फॉल और Bank Nifty में नीचे की तरफ देखने को मिल सकता है। आज का क्लोजिंग इंपॉर्टेंट है, एक्सपायरी डे है, मंथली एक्सपायरी है और जनवरी मंथ के अंदर अगर ये एक्सपायरी इकतालीस पाँच सौ के नीचे आता है, फोर्टी वन फाइव हंड्रेड के नीचे, तो 1000 से 1500 पॉइंट का फॉल Bank Nifty में नीचे की तरफ देखने को मिल सकता है। Bank Nifty में तेजी कब बनेगी? Bank Nifty में तेजी बनेगी जब ऊपर में एक बार बयालीस हजार और बयालीस हजार पाँच सौ का लेवल कन्विंसिंगली ब्रेक होगा। Forty two thousand, forty two thousand five hundred के लेवल एक बार कन्विंसिंगली ऊपर में ब्रेक होंगे, उसके बाद Bank Nifty में बढ़िया तेजी का मूव देखने को मिलेगा। ये लेवल्स ब्रेक होने के बाद फोर्टी थ्री फाइव हंड्रेड से लेके चौवालीस हजार तक के लेवल Bank Nifty में ऊपर में देखने को मिलेंगे। तो ये रेजिस्टेंस लेवल ऊपर में ब्रेक होना जरूरी है और नीचे में किसी भी हालत में सपोर्ट के नीचे फोर्टी वन फाइव हंड्रेड के नीचे क्लोजिंग ना मिले, अगर मिली तो फिर ये करेक्शन और बढ़ेगा। ऐसा होने पे Bank Nifty भी अपना, अप-, Nifty भी अपना सपोर्ट तोड़ेगा। तो इस हफ्ते इन लेवल्स को क्लोजली वॉच करें, स्टॉप लॉस मेंटेन रखें, वॉलेटिलिटी बढ़ेगी, अच्छा मूव आने वाले दिनों में देखने को मिलेगा। अगले हफ्ते बजट है, बजट के पहले ये वॉलेटिलिटी स्वाभाविक है। बजट में क्या आता है उसके ऊपर बहुत कुछ मार्केट्स पे डिपेंड करेगा। फिलहाल स्टोरी इंटैक्ट है, तेजी का मूव इंटैक्ट है, सपोर्ट्स टूटते नहीं है, तब तक आप लोग पूरी उम्मीद रख सकते हैं कि मार्केट्स में यहां से रिबाउंड और बाउंस बैक देखने को मिल सकता है। इंडेक्स जब गिर रहे हैं तो सेक्टर्स में गिरावट आना स्वाभाविक है। आज सभी सेक्टर में अक्रॉस सारे सेक्टर्स के अंदर एक डिप देखने को मिल रहा है और सबके अंदर फॉल आ रहा है। डिफेंसिव सेक्टर्स के अंदर भी दबाव देखने को मिल रहा है। आज अगर आप देखोगे तो बैंकिंग स्टॉक्स के अंदर गिरावट है, पीएसयू बैंकिंग स्टॉक्स में गिरावट है, एफएमसीजी में गिरावट है, रियल्टी में गिरावट है, आ, करीब करीब commodity से रिलेटेड सारे सेक्टर्स के अंदर PSU banking stock, banking stock, financial stocks, उसके बाद आईटी के अंदर गिरावट है, फार्मा के अंदर भी गिरावट है। तो देखोगे तो सभी सेक्टर्स के अंदर आज गिरावट देखने को मिल रहा है और ऐसा जब सेल ऑफ या फॉल आता है तो मोस्टली स्टॉक्स के अंदर गिरावट ही आता है। तेजी करने में सीमेंट सेक्टर पे आप लोग नजर रखें। ये जो अच्छी खासी गिरावट सीमेंट सेक्टर में देखने को मिल रहा है, ये एक बाइंग अपॉर्चुनिटी है। एक महीने से तीन महीने का होराइजन रख के अगर आप सीमेंट सेक्टर में खरीदारी करेंगे और डिप्स में एवरेज करेंगे तो आपको एक बढ़िया रिटर्न, एक बढ़िया मूव ऊपर की तरफ देखने को मिलेगा। तो सीमेंट सेक्टर आने वाले समय में एक अच्छा परफॉर्मेंस दिखाएगा। एफएमसीजी काउंटर्स में ये डिप में खरीदारी करें। एफएमसीजी काउंटर्स भी आने वाले तीन से छह महीने के अंदर एक बढ़िया परफॉर्मेंस यहां से ऊपर की तरफ दिखाएंगे। Britannia, Dabur, Marico, HUL, Tata consumer, इन स्टॉक्स में एक बढ़िया मूव ऊपर की तरफ देखने को मिलेगा। एलएनटी काउंटर मुझे बहुत मजबूत दिखता है। तीन महीने, छह महीने, नौ महीने के होराइजन से एलएनटी में खरीदारी करें, पचास से सौ रुपए के डिप में खरीदारी करके चले, एग्जिस्टिंग पोर्शंस होल्ड रख के चले। बहुत जल्दी यहां से ऊपर में तेईस सौ से लेके पच्चीस सौ तक के लेवल एलएनटी में देखने को मिलेंगे। एलएनटी काउंटर में जिस तरह से मजबूती बनी है ये रुकेगा नहीं, बीच बीच में पॉज आएंगे, गिरावट आएगी, इसमें खरीदारी करना है ताकि आप बड़ा मूव ऊपर की तरफ इसमें आ, आ, बड़ा मूव कैप्चर कर सके। ऑटो सेक्टर में Maruti, M and M, T V S motor, इन स्टॉक्स में मेरे को लगता है कि आप लॉन्ग पोजीशंस होल्ड करें, डिप में खरीदारी करें, बहुत जल्दी ऊपर का मूव इन स्टॉक्स के अंदर देखने को मिलेगा। आज के इस गिरावट वाले market में आ, इतना view काफ़ी है जिसके अंदर इंडेक्स का बात हो गया, स्टॉक्स का भी बात हुआ और सेक्टर्स का भी बात हुआ। एक दो दिनों में ये फॉल थमेगा और वापस से अपवर्ड मूव आएगा। आज का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। Bye bye, take care.